चलो sir, now welcome everyone to this revision of audit of branch office accounts. Sir इसमें क्या लिखा है, बस मेरी बात सुन लो, सब समझ आ जाएगा। सेक्शन नंबर 128 क्या कहता है सर? वो तो लॉ वाले टीचर बताते हैं। हाँ यार, वो थोड़ा सा audit में भी पार्ट है, ठीक है। तो नाम तो शुभम ही है ना, <laughs> तो फर्क क्या पड़ता है, शुभम ही है नाम, चाहे लॉ हो चाहे audit हो। तो मैंने कहा सिंपल सी बात है, याद रखना सेक्शन नंबर 128। तो जो सेक्शन नंबर 128 है वो क्या कहता है, अगर कंपनी है तो उसको क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने? हाँ सर। वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहाँ रखेगी? रजिस्टर्ड ऑफिस पर रखेगी। उसके अंदर तीन क्वालिटीज होनी चाहिए सर, क्या क्या? एक तो वो डबल एंट्री सिस्टम हो, बुक कीपिंग हो, वो ट्रू एंड फेयर व्यू दे और accrual basis. Come on, accrual basis, double entry book of, क्या बोल रहा sir, double entry system of book keeping और ट्रू एंड फेयर व्यू होना चाहिए। मैंने कहा वेरी गुड। इसके अलावा सर और हमको क्या क्या ध्यान रखना है? मैंने कहा जो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, जो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं वो आप किसी और जगह भी रख सकते हो, बट सेवन डेज के अंदर अंदर रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को बता देना। जो आपका रोसी है, रोसी कितना क्यूट सा नाम है ना, रोसी, जो आपका रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है उसको सात दिन के अंदर अंदर बता देना। क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। अब सर अगर बात बताओ, हमारी कोई ब्रांच है, जैसे कि बताना, एग्जाम्पल देना ब्रांच, जैसे कि सर हमारी मान लो कोई ब्रांच है जो कि कहाँ है, मैंने वही तो पूछ रहा हूं तुमको, बताओ कहाँ है सर। हमारी ब्रांच है लेट से लक्षद्वीप में, ठीक है, आजकल लक्षद्वीप बड़ा चल रहा है। तो जो लक्षद्वीप में ब्रांच है, क्या वो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स अपने पास रख सकती है? हाँ रख सकती है, बट ब्रांच का काम है वो अपने बुक्स की समरी, जो अकाउंट्स की समरी है, समराइज रिटर्न्स, वो हेड ऑफिस को भेजे। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। अब सर ये ब्रांच का audit कर कौन सकता है? दो लोग कर सकते हैं। एक तो जो कंपनी का ओवरऑल ऑडिटर है, जो हेड ऑफिस ने अपॉइंट किया है वो कर सकता है, या ब्रांच किसी और ऑडिटर को भी अपॉइंट कर सकती है। ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। सर अगर ये ब्रांच लक्षद्वीप में ना होती, जर्मनी में होती, मतलब आउटसाइड इंडिया होती, तो इसका audit कौन कर सकता है? अगेन या तो कंपनी का ओवरऑल ऑडिटर कर सकता था, या ये किसी क्वालिफाइड पर्सन को अपॉइंट कर सकती थी। सर उसकी क्वालिफिकेशन इंडिया के हिसाब से देखेंगे या जर्मनी के हिसाब से? जर्मनी के लॉ के हिसाब से। तो जो उस कंट्री के लॉज होंगे उसके हिसाब से जो बंदा क्वालिफाइड होगा वो इसका audit कर सकता है। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। इसके अलावा इसमें कुछ मसाला था क्या? मैंने कहा नहीं। तो जो भी ब्रांच का ऑडिटर है वो अपनी audit रिपोर्ट कंपनी के ऑडिटर के साथ शेयर करेगा। अच्छा एक बात बताओ, क्या ब्रांच का ऑडिटर अपने वर्किंग पेपर भी कंपनी के ऑडिटर को दे सकता है? हाँ दे सकता है, बट क्या कंपनी का ऑडिटर उससे मांग सकता है? मैंने कहा नहीं। दोनों में डिफरेंस है। जो ब्रांच का ऑडिटर है वो अपनी डिस्क्रिशन पे चाहे तो शेयर कर सकता है, बट अगर कंपनी के ऑडिटर की बात करूं, क्या मैं उसको फोर्स कर सकता हूं कि अपने वर्किंग पेपर दे? मैंने कहा नहीं। ऐसे 230 audit डॉक्यूमेंटेशन ने कहा था your documentation is your documentation, none of your documentation. मतलब जो हमारी एज अ ऑडिटर डॉक्यूमेंटेशन है हम अपनी मर्जी से शेयर कर सकते हैं।
वो भी ध्यान रखते हुए कि इंडिपेंडेंस अफेक्ट ना हो। It doesn't undermine the validity of work perform, but कोई हमको फोर्स नहीं कर सकता। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। अब सर जब मैं एज अ ऑडिटर, प्रिंसिपल का ऑडिटर, मैं छोटे ऑडिटर का काम यूज कर रहा हूं, तो कौन सा ऐसे लगेगा? SA 600। तो फिर इस केस में सर SA 600 लगता है। 600 का क्या मतलब है? O's O, O means other auditor, using the work of other auditor. ठीक है सर। अब एक बात बताना, जो कंपनी का ऑडिटर है वो छोटे ऑडिटर को गाइड कर रहा है, क्या इसको गाइडेंस audit के एंड में करनी चाहिए पहले, काम खराब होने के बाद या काम खराब होने से पहले? सर काम खराब होने से पहले। तो you will coordinate with the छोटा भाई, छोटा auditor at the planning stage. And आप उसके लिए कैसे हो सर? आप उसके लिए पा जैसे हो, आप उसके पापा जैसे हो। तो मैंने कहा आप उसके लिए पा जैसे हो, तो आपको उसको तीन बातें गाइड करनी है, तीन प्रोसीजर्स आपको करने पड़ेंगे सर। पी ए ए, ये पी ए ए क्या थे? मैंने कहा पी का मतलब है procedures for identifying inter component transaction. जितनी भी हेड ऑफिस और ब्रांच की ट्रांजैक्शंस है उन सबको वो आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका डिस्क्लोजर देना पड़ता है। वेरी गुड। इसी तरह एरियाज जहां पे उसको स्पेशल फोकस करना है, स्पेशल कंसिडरेशन देनी है, ये कौन से एरियाज होंगे जनरली जहां पे रोमम ज्यादा है या विचार मटेरियल। एंड लास्ट में सिंपल है, accounting, auditing and reporting requirement. तो पा के तीनों पॉइंट्स याद रखना, procedures for identifying inter component transaction, क्योंकि उनका डिस्क्लोजर चाहिए होता है, हमने आरपीटी में सीख रखा है। दूसरी चीज areas requiring special consideration है। तीसरा था अकाउंटिंग, अकाउंटिंग के बाद ऑडिटिंग, ऑडिटिंग के बाद रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट। क्लियर है? क्लियर है सर। जब मैंने उसको तीनों काम करने होगा तो उसने क्या कहा, मैं सब कर लूंगा, मेरे को सब आता है। हमने कहा लिख के दे, टाइम पे करना लिख के दे सर, टाइम पे करना लिख के दे मतलब we will see the time table, we will see the representation, हम उसके साथ टाइम टेबल लेंगे फॉर कंप्लीशन, प्लस उससे लिखित में लेंगे कि तू कर लेगा या नहीं। सर ये तो हो गई स्टेज नंबर वन। अब जब उसने काम कर लिया हो तो कैसे चेक करेंगे उसने काम क्या किया है, कैसे चेक करूं उसने क्या प्रोसीजर्स परफॉर्म करे, वही प्रोसीजर करे जो मैंने उसको कहे थे। There are two tools sir. Two tools क्या है? एक तो क्वेश्चनर, एक चेकलिस्ट। आप उससे क्वेश्चनर और चेकलिस्ट वगैरह भरवा सकते हो, उससे डिस्कशन वगैरह कर सकते हो। सर हमको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी ये सब चेक करने के लिए, डिपेंड करता है हालात कैसे हैं और बंदा कैसा है। हालात कैसे है, बंदा कैसा है, मतलब depends on the circumstances and your knowledge about the competence of the other person. Sir मुझे कैसे पता चलेगा वो कॉम्पिटेंट कितना है? ये देखो उसने पास्ट में किस किस कंपनी का audit कर रखा है। Get the knowledge about his previous audit work, तो उससे आपको उसकी कॉम्पिटेंस का पता चलेगा। So your hard work, your nature, timing and extent of procedure depends on two things, हालात कैसे, सर्कमस्टेंसेस कैसे, how is the things, and second thing is your knowledge about the competence of other auditor. That's it, that's it sir, that's all about SA 600. I hope you enjoyed the session. बाकी यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहो, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राई audit के फिर मिलेंगे, चलते चलते ख्याल रखो अपना।